नमस्कार स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनन पर सरदिय नवरात्रों में कन्या पूजन के समय करे यह काम भगतो हिंदू धरव में नवरात्रों का एक अलग ही मैतों माना गया है इस साल की सरदिय नवरात्रे 15 अक्तूबर से आरब हो चुके हैं और 23 अक्तूबर को समाप्त होगे नवरात्रों के नो दिनों के दोरान माता नो रूपों के रूप में विदी विदहन से पूजा की जाती है यह नो दिन बिलकूल एक उच्छव की तरह होते हैं जिसमें अश्टमी और नोमी को कन्या भोजन कराया जाता है कन्या भोज भारत्य परंपरा का एक महतो पूरण हिस्सा है कन्या भोजन में बच्यों को हल्वा पूरी खिलाया जाता है और माता को भोग लगाया जाता है बहुत से लोग मातारानी को हल्वा पूरी के अलावा भी बहुत सी चीजों का भोग लगा कर पर्सन करते हैं नवरात्रों में मातारानी को खुस करने के लिए लोग कन्याव को भोजन कराते हैं, भोजन कराने के साथ कन्याव को दिक्षना देते हैं, कन्याव को नवरात्री में उपहार देने की परंपरा बर्सों से चली आ रही है, मान्यता है कि नवरात्रों में मा भवानी एक छोटी क कन्या के रूप में आसिरवात देने आपके घर में आती है भक्तो अश्टमीवे नोवी के दिन कन्याओ को बड़े ही आदर के साथ घर बुलाना चाहिए और उन्हें सम्मान के साथ भोजन करा कर भेट देनी चाहिए आज हम आपको बताएंगे कि कन्याओ को क्या उपहार देन होती है नंबर एक लालवस्त्र नवरात्रों में आप कन्या भोज कराएं तो कन्याओ को उपहार के रूप में लालवस्त्र देने का विशेश महत्तो होता है अगर किसी वजह से आप लालवस्त्र देने में ऐसमर्थ है तो सभी कन्याओ को लाल रंग की चुनरी दे सकते हैं लाल रंग को विर्धी का परतिक माना जाता है और इसके साथ ही लाल रंग मा की पोशाक का रंग होने के कारण बेहद ही सुब माना जाता है वहीं लाल रंग के वस्तर देने से आपका मंगल भी मजबूर होता है नमबर दो फल नवरात्रों को कन्या भोज कराने में कन्याओ को कम से कम एक मोसमी फल जरूर देना चाहिए माना जाता है कि नवरात्रों में कन्याओ को फल देने से आपको आपके अच्छे कर्मों का फल कई गुना वापस होकर पराप्त होता है फलो में सबसे सुब केला और नारियल को माना जाता है माना जाता है कि केला विश्णू जी का पिरिये फल है और नारियल यानि स्रीफल मा लक्षमी का पिरिये है इन दोनों को दान करने से आपके घर की सुख समर्धी में विर्धी होती है नमबर तिन बादाम का हलवा बादाम की सेहत से जुड़ी फाइदे तो हम सभी जानते हैं इनी फाइदों से बरपूर बादाम का हलवा आप इस नवरात्रे कन्या पूजन में कन्याओ को खिला सकते हैं बादाम का हलवा जितना स्वादिष्ट होता है उतना ही सेहत मंद भी होता है तो इस कन्यापूजन में हलवे की जगहे बादाम का हलवा खिलाए और कन्याओ को परसन करें चार खिर घर पर कोई भी पूजा हो या त्योहार खिर के बिना भोग अधूरा है इस नवरात्रे कन्यापूजन में आप भोग के रूप में खिर बना कर चड़ा सकते हैं कन्याओं को भी खीर बहुत पसंद होती है तो इस नवरात्रे आप कन्या पूजन में खीर पूड़ी भी खिला सकते हैं नमबर पाच मिठाईया मिठाई प्रेमियो की सबसे पसंदी मिठाई बर्फी है यह त्योहार पर जो बनाई ही जाती है लेकिन आप इसे माता को भोग के रूप में भी चड़ा सकते हैं कन्या भोज में हलवा पूड़ी के साथ बर्फी खिलाएंगे तो कन्या खुस हो जाएंगी नमबर छे मिठाई कन्या भोज को कराने के लिए आपको कम से कम एक मिठाई भी सामिल करनी चाहिए अगर कोई वजह से आप मिठाई सामिल नए कर सके तो घर में साथ सुत्रे ढंग से बनाया हुआ सूजी का या फिर आटे का हलवा भी मातारानी को भोग लगा कर कन्याव को खिला सकते हैं ऐसा करने से आपके ग्रूग रह की मजबूती बढ़ती है और मा भगवती भी आप से परसन होगी नमबर आट सिंगार सामागरी नवरात्रों में कन्या भोज कराने के बाद भेट में कन्याव को सिंगार की सामागरी भी उपाहर में दे सकते हैं यह सिंगार सामागरी पहले माता को अरपित करनी चाहिए और उसके बाद छोटी छोटी कन्याव में बाट देनी चाहिए माननेता है कि कन्याव दुवारा ग्रहन की गई सिंगार सामागरी सीधे माता दुवारा सविकार कर ली जाती है परनू सिक्के नवरात्रों में कन्याओ को विदा करते समय उन्ही दक्षिना के सवरू कुछ रुपे पैसे भी जरूर देना चाहिए ऐसा करने से मा लक्ष्मी आप पर परसन होती है और आपके भंडार भर देती है हो सके तो कन्याओ को अपनी समर्थे के अनुसार 11 या 21 या 51 रुपे देने चाहिए आईए जानते हैं कन्याओ पूजन की विधि नंबर एक कन्याओ पूजन के एक दिन पहले सभी कन्याओ को आमंतरित करें नंबर दो सभी कन्याओ और छोटी लड़कियों के चरण सपर्स करें और उन्हें सापसुत्री जगहों पर बठाए नमबर तीन इसके बाद उनकी कलाई पर मोली बांधी सभी कन्याई लड़कों को तिलक लगाई नमबर च्यार इसके बाद उन्हें भोजन खिलाई कन्या पूजन के लिए हलवा और पूरी का परसाद अवश्य होना चाहिए नमबर पाच कन्याई को बड़े ही प्यार से भोजन कराई और अंत में उन्हें गिफ्ट दे उनके पैर चुए और उन्हें छोडने जाई अगर आपको हमारी एह जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए सेयर कीजिए और चैनन को सस्क्राइव कीजिए और यदि आप भी माता के सचे भक्त हैं तो कमेंट में जै माता दी अवश्य लिखे हमारी वीडियो अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद